हेलो students, कैसे हैं आप सब लोग? गुड इवनिंग आप सभी को। तो बच्चों आज हम लोग जो हमारा सॉल्यूशंस चैप्टर है उसके NCERT EXEMPLAR के जो क्वेश्चन है, आपको पता है NCERT के द्वारा एक बुक होती है जिसका नाम होता है NCERT EXEMPLAR. तो NCERT EXEMPLAR की डिस्कशन हम लोग करेंगे, उसमें कुछ एमसीक्यू आपके मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस होते हैं जो हम लोग डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो चलते हैं सबसे पहले क्वेश्चन पे हम लोग। सबसे पहला क्वेश्चन है आपके पास, which of the following unit is useful in relating concentration of solution with its vapour pressure. हम कौन सी यहाँ पे यूनिट यूज करते हैं अगर हमें सॉल्यूशन के वेपर प्रेशर को रिलेट करना है किससे, उसकी कॉन्सेंट्रेशन से। तो आपने पढ़ा होगा सॉल्यूशन का जो वेपर प्रेशर होता है उसका क्या होता है, वेपर प्रेशर वो होता है उसका partial pressure into mole fraction. एक सेकेंड, हमारे पास उसने बोला है कि कौन सी कॉन्सेंट्रेशन यूनिट हम लोग यूज करते हैं वेपर प्रेशर को एक्सप्रेस करने के लिए। तो देखो वेपर प्रेशर क्या होता है, वेपर प्रेशर होता है मोल फ्रैक्शन, ये क्या होता है मोल फ्रैक्शन इनटू में पी नॉट, या फिर जो हमारे पास प्योर सॉल्वेंट का वेपर प्रेशर होता है। सॉल्यूशन का वेपर प्रेशर क्या होता है, प्योर सॉल्वेंट का vapour pressure multiplied by mole fraction. तो उससे हम लोग उसका, उसका वेपर प्रेशर निकाल लेते हैं। तो बेसिकली हम कौन सी टर्म यूज करते हैं यहाँ पे, मोल फ्रैक्शन यूज करते हैं। ना तो हम पार्ट्स पर मिलियन यूज करते हैं, ना ही मोलालिटी यूज करते हैं, एंड ना ही मास परसेंटेज यूज करते हैं। क्या यूज करते हैं, मोल फ्रैक्शन यूज करते हैं। मोल फ्रैक्शन क्यों यूज करते हैं, क्योंकि मोल फ्रैक्शन में बेसिकली हमारे पास सॉल्यूट का अमाउंट भी आ जाता है और सॉल्वेंट का अमाउंट भी आ जाता है। अगर मैं सॉल्यूट के मोल फ्रैक्शन की बात करूँ तो वो क्या होता है, number of moles of solute by number of moles of solute plus number of moles of solvent plus number of moles of solvent. तो मोल फ्रैक्शन एक बेटर टर्म होती है, मोलालिटी नहीं होती, क्योंकि मोलालिटी सिर्फ और सिर्फ सॉल्वेंट के मोल्स के रिस्पेक्ट में, सॉल्यूट के मोल्स के रिस्पेक्ट में होती है। पार्ट्स पर मिलियन तो एक बहुत ही छोटी छोटी कॉन्सेंट्रेशन टर्म है, मतलब कि जब कॉन्सेंट्रेशन बहुत छोटी होती है तब हम लोग उसको यूज़ करते हैं। लेकिन ऐसा नहीं है कि सॉल्यूशन में अगर सॉल्यूट का अमाउंट बहुत छोटा है तो इसलिए पीपीएम भी यूज़ नहीं करते, ना ही परसेंटेज मास यूज़ करते हैं। हम लोग क्या यूज़ करते हैं, मोल फ्रैक्शन यूज करते हैं। इसलिए करेक्ट ऑप्शन है ऑप्शन नंबर ए। अगला पार्ट है on dissolving sugar in water at room temperature. अगर मैं रूम टेम्परेचर में पानी में शुगर डिसॉल्व कर रही हूँ तो सॉल्यूशन ठंडा हो जाता है। मतलब कि जैसे मेरे पास पानी था, पानी में मैंने शुगर के कुछ क्रिस्टल डाल दिए तो मैंने देखा सॉल्यूशन ठंडा हो गया।
अब अगर कंटेनर बाहर से ठंडा हो रहा है, इससे मुझे क्या पता लगता है? इससे मुझे पता लगता है कि शुगर को पानी में डिसॉल्व करने के लिए, चीनी को पानी में डिसॉल्व करने के लिए जो हीट है वो एब्जॉर्ब होगी, जो हीट है वो एब्जॉर्ब होगी। और जब हीट एब्जॉर्ब होती है तो ऐसे प्रोसेसेस को हम लोग क्या बोलते हैं? एंडोथर्मिक प्रोसेस बोलते हैं। तो ये कैसा प्रोसेस हो जाएगा? ये एक एंडोथर्मिक प्रोसेस होगा। अब मुझे बताना है कि किस केस में शुगर की डिसोल्यूशन पानी में बहुत ही ज़्यादा रैपिड होगी, मतलब किसमें बहुत जल्दी होगी। तो देखो, अगर एक ऐसा प्रोसेस है जो कि एंडोथर्मिक है, तो एंडोथर्मिक मतलब उसको हीट चाहिए, तो अगर तुम उसको हीट दोगे, टेम्परेचर दोगे, तो प्रोसेस जल्दी होगा ना, क्योंकि उसको तो हीट चाहिए और तुम टेम्परेचर बढ़ा के उसको हीट दे रहे हो तो प्रोसेस जल्दी होगा। यानी कि क्योंकि ये प्रोसेस एंडोथर्मिक है, इसलिए अगर मैं टेम्परेचर बढ़ा दूं तो प्रोसेस कैसा हो जाएगा? रैपिड हो जाएगा। और टेम्परेचर बढ़ा दूं मतलब कि मैं उसको हॉट वाटर में डिसॉल्व करूं, किसमें डिसॉल्व करूं? हॉट वाटर में डिसॉल्व करूं, तो वो जल्दी डिसॉल्व होगा। ठीक है, तो एक पहली बात तो ये कि कोल्ड वाटर में, ठंडे पानी में तो डिसॉल्व, आपने देखा होगा चीनी ठंडे पानी में कहाँ डिसॉल्व होती है, क्योंकि उस प्रोसेस को करने के लिए हमें हीट चाहिए होती है और ठंडे पानी में तो उल्टा हीट ले रहा है ना, वो हीट कहाँ मिल रही है, तो इसलिए ठंडे पानी में चीनी डिसॉल्व नहीं होती। लेकिन अगर पानी को मैं थोड़ा सा गर्म कर दूँ तो हीट उसमें डिसॉल्व होने लग जाती है, यानी कि हॉट वाटर में ये प्रोसेस रैपिड हो जाएगा। तो पहला ऑप्शन तो गलत है जिसमें लिखा हुआ है sugar crystals in cold water. दूसरा ऑप्शन करेक्ट हो सकता है sugar crystals in hot water. तीसरा है powdered sugar in cold water. अब कोल्ड वाटर में तो प्रोसेस रैपिड होता ही नहीं है। फोर्थ है powdered sugar in hot water, hot water में हो सकता है, है ना। तो अब हॉट वाटर में क्रिस्टल जल्दी डिसॉल्व होंगे या फिर पाउडर पाउडर्ड शुगर जल्दी डिसॉल्व होगी। अब सोचो, अगर आप चीनी का एक बहुत बड़ा सा पत्थर लो, उसको पानी में डालो, वो जल्दी डिसॉल्व होगा, या फिर अगर चीनी पाउडर्ड फॉर्म में है वो जल्दी डिसॉल्व होगी। तो ऑब्वियस सी बात है पाउडर्ड फॉर्म में वो जल्दी डिसॉल्व होती है ना, क्योंकि सरफेस एरिया ज़्यादा होता है। जितना सरफेस एरिया ज़्यादा होगा उतना उसको अगर हम स्टिर करेंगे, उसको घुला घु, उसको हम लोग घुमाएंगे तो वो जल्दी डिसॉल्व होगा। यानी कि क्योंकि पाउडर्ड फॉर्म में सरफेस एरिया ज़्यादा होता है, इसलिए जो मिक्सिंग होती है वो कैसी होती है, वो रैपिड होती है। कैसी होती है? रैपिड होती है। यानी कि ये जो डिसॉल्यूशन का प्रोसेस है ना, ये दो कंडीशंस में रैपिड होगा, एक तो हॉट वाटर में और दूसरा अगर शुगर पाउडर्ड फॉर्म होगी तो। तो मेरा आंसर क्या आ जाएगा इसमें? ऑप्शन नंबर डी। क्या आ जाएगा? Option number D. तो बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन था कि अगर शुगर को पानी में डिसॉल्व करें रूम टेम्परेचर पे तो वो ठंडा हो जाता है, तो कौन सी कंडीशन में प्रोसेस रैपिड होगा? तो सबसे बढ़िया बात यह कि पानी को गर्म कर लो तो जल्दी डिसॉल्व होने लग जाएगा, और अगर पाउडर्ड फॉर्म में शुगर होगी तो भी वो। तो अगर आप डेली लाइफ में भी अपना देखो ना ये एग्जाम्पल, तो भी आप इस क्वेश्चन को बहुत ही ईजिली सॉल्व कर सकते हो। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एट इक्विलिब्रियम, अब इक्विलिब्रियम पे एक rate of dissolution of solid solute कि अगर मैं लिक्विड के अंदर, अगर मैं लिक्विड के अंदर एक सॉलिड सॉल्यूट डिसॉल्व कर रही हूँ, क्या डिसॉल्व कर रही हूँ, एक सॉलिड सॉल्यूट डिसॉल्व कर रही हूँ, तो इक्विलिब्रियम पे क्या होता है, मतलब कि rate of dissolution rate of crystallization से कम होता है। डिसॉल्यूशन मतलब घुलना और क्रिस्टलाइजेशन मतलब वापस उसके क्रिस्टल्स बनना। तो डिसॉल्यूशन का मतलब होता है घुलना और क्रिस्टलाइजेशन का मतलब होता है वापस से उसके क्रिस्टल बनना। तो इक्विलिब्रियम कंडीशन क्या होती है, जब रेट ऑफ फॉरवर्ड रिएक्शन और rate of backward reaction equal होता है, है ना। यानी कि जब वो घुल रहा है उसका रेट और जब उसके क्रिस्टल बन रहे हैं उसका रेट इक्वल होगा, तभी तो वो इक्विलिब्रियम कहलाएगा। अगर इक्वल नहीं होता तो वो इक्विलिब्रियम कंडीशन होती थोड़ी ना, बिल्कुल भी नहीं होती। यानी कि इक्विलिब्रियम पे जो डिसॉल्यूशन का रेट है, जो घुलने का रेट है, वही क्रिस्टलाइजेशन का रेट होगा, वही क्रिस्टलाइजेशन का रेट होगा। डिसॉल्यूशन का रेट क्रिस्टलाइजेशन के रेट के इक्वल होगा। तो इसलिए आंसर क्या आ जाएगा, equal to rate of crystallization, कि क्रिस्टलाइजेशन का रेट डिसॉल्यूशन के रेट के इक्वल होता है। फोर्थ ऑप्शन पे चलते हैं, फोर्थ क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अगर एक बीकर है जिसमें एक सब्सटेंस ए का सॉल्यूशन है, अब मैंने अगर एक ई का सॉल्यूशन बना हुआ है, मैंने उसमें क्या किया, थोड़ा सा और ए डाला, तो मैंने क्या देखा कि ए के ना प्रेसिपिटेट बनने लग गए। क्या बनने लग गए, प्रेसिपिटेट। प्रेसिपिटेट मतलब कि वो डिसॉल्व नहीं हुआ बल्कि वो अलग से सेपरेट होने लग गया, मतलब कि जो सॉल्यूशन में था ना वो भी सेपरेट होने लग गया। अब ऐसे सॉल्यूशन को क्या बोला जाता है, सैचुरेटेड बोला जाता है, सुपर सैचुरेटेड बोला जाता है, अनसैचुरेटेड बोला जाता है या फिर कॉन्सेंट्रेटेड बोला जाता है। तो पहले तो इनका मतलब समझते हैं कि क्या बोला जाता है। तो देखो, कॉन्सेंट्रेटेड का क्या मतलब होता है, कॉन्सेंट्रेटेड का मतलब होता है जब सॉल्यूट की क्वांटिटी बहुत कम हो, बहुत ज़्यादा हो और सॉल्वेंट की क्वांटिटी बहुत कम हो। जब सॉल्यूट की क्वांटिटी बहुत ज़्यादा हो और सॉल्वेंट की क्वांटिटी बहुत कम हो। अब यहाँ क्वांटिटी के बारे में तो कोई बात करी ही नहीं हम लोगों ने, तो कॉन्सेंट्रेटेड तो नहीं बोलेंगे इसको। अनसैचुरेटेड, जिसमें मैं और सॉल्यूट डालूं और वो सॉल्यूट डिसॉल्व हो जाए, लेकिन अब वो डिसॉल्व तो हो नहीं रहा। अनसैचुरेटेड का क्या मतलब होता है, जिसमें अगर मैं और सॉल्यूट डालूं तो वो सॉल्यूट क्या हो जाए, डिसॉल्व हो जाए। क्या हो जाए बेटा जी, डिसॉल्व हो जाए। तो अब वो डिसॉल्व नहीं हो रहा है ना, बल्कि वो तो प्रेसिपिटेट हो रहा है, तो अनसैचुरेटेड भी नहीं है। बचा सैचुरेटेड और सुपर सैचुरेटेड। तो देखो, अगर सॉल्यूट डिसॉल्व नहीं होता ना, डिसॉल्व नहीं होता पानी में डालने पर, तो उस सॉल्यूशन को हम बोलते हैं सैचुरेटेड सॉल्यूशन। क्या बोलते हैं? सैचुरेटेड सॉल्यूशन बोलते हैं। और अगर सॉल्यूट प्रेसिपिटेट हो जाता है तो उसको हम बोलते हैं क्या? सुपर सैचुरेटेड सॉल्यूशन। क्या बोलते हैं? सुपर सैचुरेटेड सॉल्यूशन बोलते हैं। तो अगर मेरे पास सॉल्यूट डालने पर प्रेसिपिटेट हो गया तो सॉल्यूशन को हम लोग बोलते हैं क्या? Super saturated solution. आंसर क्या आ जाएगा? Option number B. सैचुरेटेड में बेसिकली क्या होता है, मतलब कि मैक्सिमम अमाउंट जितना हम एक सॉल्वेंट के अंदर डिसॉल्व कर सके वो होता है सैचुरेटेड सॉल्यूशन। और सुपर सैचुरेटेड में हम लोग क्या करते हैं कि पहले एकदम से गर्म करते हैं, फिर थोड़ा सा कूल करते हैं, तो हमें अलग से ना प्रेसिपिटेट बनता हुआ दिखता है, तो उसको हम लोग बोलते हैं क्या? सुपर सैचुरेटेड सॉल्यूशन। तो अगर प्रेसिपिटेट बनता हुआ दिखे तो उसको हम लोग क्या बोलेंगे? सुपर सैचुरेटेड सॉल्यूशन बोलेंगे। तो आंसर क्या आ जाएगा? ऑप्शन नंबर बी। तो ये भी काफी सिंपल सा क्वेश्चन था, कॉन्सेप्ट बेस्ड क्वेश्चन था। अभी और भी बहुत सारे क्वेश्चन हैं, उससे पहले एक बार क्विज हम लोग डिस्कस कर लेते हैं इस क्लास की। दो क्वेश्चंस आएंगे आपकी स्क्रीन पे, दोनों के आंसर बहुत से बहुत आराम से कर देना, काफ़ी इजी क्वेश्चन आएंगे। तो आ, सबसे पहला क्वेश्चन है आपके पास ये। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। चलो डिस्कस करते हैं अब अपने क्वेश्चन। पहला क्वेश्चन था the ebullioscopic constant for benzene is. Benzene का एबुलियोस्कोपिक कांस्टेंट यानी कि केबी की वैल्यू गिवन है 2.52 केल्विन किलोग्राम पर मोल। हमें बताना है कि ये जो सॉल्यूशन है ना वो बॉयल करता है at 0.125 degree Celsius higher than benzene, यानी कि सॉल्यूशन का बॉइलिंग पॉइंट सॉल्वेंट के बॉइलिंग पॉइंट से 0.125 ज़्यादा है, यानी कि जो डेल्टा टीबी की वैल्यू है वो कितनी है 0.125। हमें मोलालिटी बतानी है सॉल्यूशन की, सॉल्यूशन की हमें मोलालिटी बतानी है। तो डेल्टा टीबी क्या होता है? केबी इंटू मोलालिटी। क्या होता है? केबी इंटू मोलालिटी। मोलालिटी क्या हो जाएगी? Delta TB 0.125 divided by KB 2.52, ये आ जाएगा सॉल्व करके 0.05, यानी कि मोलालिटी क्या हो जाएगी 0.05। तो आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर डी। क्या हो जाएगा बच्चे? ऑप्शन नंबर डी। तो काफी सिंपल सा क्वेश्चन था।
अगला क्वेश्चन था, इनमें से किस एक्वा सॉल्यूशन का सबसे ज़्यादा बॉइलिंग पॉइंट होगा? किस एक्वा सॉल्यूशन का बॉइलिंग पॉइंट सबसे ज़्यादा होगा? तो देखो डेल्टा टी बी क्या होता है, I into K B into molality. अब सबकी मोलालिटी सेम है, सारे के सारे वन मोलल है, के बी भी कांस्टेंट है, यानी कि डेल्टा टी बी किस पे डिपेंड करेगा, आई पे डिपेंड करेगा। और जो डेल्टा टी बी होगा वो आई के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगा, जिसका आई ज़्यादा उसका डेल्टा टी बी ज़्यादा, और जिसका डेल्टा टी बी ज़्यादा यानी कि जिसका एलिवेशन इन बॉइलिंग पॉइंट ज़्यादा उसका बॉइलिंग पॉइंट भी ज़्यादा होगा, जिसका एलिवेशन इन बॉइलिंग पॉइंट ज़्यादा होगा उसका बॉइलिंग पॉइंट भी ज़्यादा होगा, है ना। तो देखो NaOH जो होता है, NaOH, NaOH dissociate करके दो आयंस देता है, Na प्लस और OH माइनस, इसके लिए आई की वैल्यू टू हो गई। Na2SO4 dissociate करके तीन आयंस देता है, इसके लिए आई की वैल्यू तीन हो गई। अमोनियम नाइट्रेट डिसोसिएट करके दो आयंस देता है, इसके लिए आई की वैल्यू दो हो गई। और KNO3 dissociate करके दो आयंस देता है, इसके लिए आई की वैल्यू दो हो गई। तो सबसे ज़्यादा आई की वैल्यू किसके लिए है, Na2SO4 के लिए, यानी कि इसका डेल्टा टी भी सबसे ज़्यादा होगा, और अगर इसका डेल्टा टी भी सबसे ज़्यादा होगा तो इसका बॉइलिंग पॉइंट भी सबसे ज़्यादा होगा। तो आंसर क्या आ जाएगा, ऑप्शन नंबर बी। ठीक है, अगले क्वेश्चन पे चलते हैं अब हम लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन है, the maximum amount of solute solute solid solute that can be dissolved in a specified solve specified amount of given liquid solution does not depend upon. वो बोल रहा है कि अगर मैं एक लिक्विड सॉल्वेंट के अंदर एक सॉलिड सॉल्यूट डाल रही हूँ, क्या डाल रही हूँ, एक सॉलिड सॉल्यूट डाल रही हूँ, तो उसका डिसॉल्यूशन, उसका पानी में जाके घुलना किस चीज़ पर डिपेंड नहीं करेगा। तो एक बात सोचो, सॉलिड पे किस चीज़ का इफेक्ट नहीं होता, सॉलिड पे किस चीज़ का इफेक्ट नहीं होता। अगर मैं आपसे पूछूं कि बताओ क्या सॉलिड पे टेम्परेचर का इफेक्ट होता है क्या, आप बोलोगे हाँ बिल्कुल होता है, है ना। चीनी को अगर पानी में डाल रहे हैं, टेम्परेचर बढ़ाने पर चीनी ज़्यादा घुल रही है ना, बिल्कुल है, है ना। क्या सॉलिड पे कोई प्रेशर का इफेक्ट होता है क्या? बिल्कुल भी नहीं होता। अगर तुम इस पेन पे कोई प्रेशर लगाओगे, क्या इस पे कोई इफेक्ट पड़ेगा क्या? नहीं पड़ेगा। तो अगर एक सॉलिड के सॉल्यूट को पानी में डाल रहे हैं तो उस पर टेम्परेचर का इफेक्ट पड़ेगा। वो सॉल्यूट कैसा है इस चीज़ पे भी इफेक्ट पड़ेगा, सॉल्वेंट कैसा है इस चीज़ से भी इफेक्ट पड़ेगा, है ना। क्यों? क्योंकि सॉल्यूट को पानी में डालने पर, सॉलिड को पानी में डालने पर कैसे उनके बीच में फोर्सेस है, उन सारी चीज़ों से उसके डिसॉल्यूशन पे, उसके घुलने पे बहुत फर्क पड़ेगा। तो इसलिए प्रेशर का उस पर कोई भी इफेक्ट नहीं पड़ता। तो इसलिए आंसर क्या आ जाएगा, ऑप्शन नंबर सी, क्योंकि सॉलिड के ऊपर प्रेशर का कोई भी अफेक्ट नहीं होता, सॉलिड के ऊपर प्रेशर का कोई भी अफेक्ट नहीं होता, इसलिए आंसर क्या आ जाएगा, ऑप्शन नंबर सी। तो बहुत ही सिंपल क्वेश्चन था ये भी। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। अगला क्वेश्चन है low concentration of oxygen in blood and tissues of people living at high altitude is due to, मतलब कि जो लोग पहाड़ों में रहते हैं, पहाड़ों पे रहते हैं, बहुत ही हाई एल्टीट्यूड वाली जगहों पे रहते हैं, तो उनके ब्लड में ऑक्सीजन की कॉन्सेंट्रेशन क्यों कम होती है? वहाँ पे लो टेम्परेचर होता है इसलिए, लो प्रेशर होता है इसलिए, हाई प्रेशर होता है इसलिए, या फिर लो टेम्परेचर और हाई प्रेशर होता है इसलिए। तो बेटा जी इसका आंसर है कि वहाँ पे लो प्रेशर होता है इसलिए। जैसे जैसे हम हाई ऑल्टीट्यूड्स पे मूव करते हैं, पहाड़ों पे जाते हैं, तो वहाँ पे जब हम लोग ऊपर जाते हैं ना, तो वहाँ पे प्रेशर कम होता है। क्या होता है? प्रेशर कम होता है, है ना। यानी कि ऊपर हमें प्रेशर कम मिलेगा, नीचे ज़्यादा मिलेगा प्रेशर। अब हमें पता है कि अगर मैं सॉल्युबिलिटी ऑफ गैसेस की बात करूँ, सॉल्युबिलिटी ऑफ गैसेस की बात करूँ, तो वो प्रेशर के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होती है, तो वो प्रेशर के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होती है। यानी कि नीचे अगर मैं ग्राउंड लेवल पे बात करूँ तो प्रेशर ज़्यादा है, और प्रेशर ज़्यादा है तो ऑक्सीजन की ब्लड में सॉल्युबिलिटी भी ज़्यादा है, ऑक्सीजन की ब्लड में सॉल्युबिलिटी भी ज़्यादा है। वही अगर मैं हाई ऑल्टीट्यूड्स की बात करूं तो हाई ऑल्टीट्यूड्स पे, हाई ऑल्टीट्यूड्स पे जो प्रेशर होता है वो कम होता है। अगर प्रेशर कम होगा तो गैसेस की ब्लड में सॉल्युबिलिटी भी कम होगी ना, गैसेस की ब्लड में सॉल्युबिलिटी भी कम होगी, यानी कि उस वजह से फिर हमें हमारे को ऑक्सीजन नहीं मिल पाएगी और हम ढंग से सांस नहीं ले पाएंगे। तो बेसिकली हाई ऑल्टीट्यूड पे ब्लड के अंदर ऑक्सीजन की लो कंसंट्रेशन होने का क्या रीज़न है? अगर सॉल्युबिलिटी कम होगी तो फिर ब्लड के अंदर गैसेस की कॉन्सेंट्रेशन कम होगी ना, यानी कि लो कॉन्सेंट्रेशन होने का रीज़न क्या है? Low atmospheric pressure. जैसे जैसे हम लोग हाई ऑल्टीट्यूड्स पे मूव करते हैं एटमॉस्फेरिक प्रेशर कम हो जाता है, जिसकी वजह से, जिसकी वजह से सॉल्युबिलिटी की वैल्यू भी कम हो जाती है, है ना। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। अगला क्वेश्चन है कंसीडरिंग द फॉर्मेशन, क्या है कि considering the formation, breaking and strength of hydrogen bond, predict which of the following mixture will show positive deviation from Raoult's law. तो हमें बताना है कौन सा ऐसा, अ, हमारे पास, अ, कंपाउंड होंगे जिसके अंदर पॉजिटिव डेविएशन शुरू हो, शु-, होगी राउल्ट्स लॉ से, है ना। अब देखो राउल्ट्स लॉ से हमें दो तरीके की डेविएशन देखने को मिलती है। एक होती है बेटा जी पॉजिटिव डेविएशन और एक होती है नेगेटिव डेविएशन। तो एक होती है पॉजिटिव डेविएशन, एक होती है नेगेटिव डेविएशन। पॉजिटिव डेविएशन कब होती है? जब रिजल्टिंग सॉल्यूशन का वेपर प्रेशर क्या होता है, ज़्यादा होता है। और नेगेटिव डेविएशन कब होती है? जब रिजल्टिंग सॉल्यूशन का वेपर प्रेशर कम होता है। अब रिजल्टिंग सॉल्यूशन का वेपर प्रेशर कब ज़्यादा होगा? जब नए बनने वाले फोर्सेस कैसे होंगे, वीक फोर्सेस होंगे, वो जल्दी से टूटेंगे और जाके वो वेपर्स में कन्वर्ट हो जाएंगे, वही वेपर प्रेशर लगाएंगे और वो कहलाएगा क्या, वेपर प्रेशर कहलाएगा।
और नेगेटिव डेविएशन का क्या मतलब है? नेगेटिव डेविएशन का मतलब है वेपर प्रेशर कम होना। तो वेपर प्रेशर कब कम होगा? जब हमारे पास बनने वाले नए फोर्सेस स्ट्रॉन्ग फोर्सेस होंगे। कैसे होंगे? स्ट्रॉन्ग फोर्सेस होंगे, है ना। तो अब हमें बताना है कि किसके अंदर पॉजिटिव डेविएशन होगी या फिर किसमें बनने वाले फोर्सेस वीक फोर्सेस होंगे, पहले जो फोर्सेस एग्जिस्ट कर रहे थे उनमें से, ठीक है। तो सबसे पहला पार्ट है मीथेनॉल और एसीटोन। जी यही हमारा बिल्कुल सही आंसर है, क्योंकि मीथेनॉल के अंदर ना ओरिजिनली प्रेजेंट हाइड्रोजन बॉन्ड्स होते हैं। क्या होते हैं? हाइड्रोजन बॉन्ड्स होते हैं। ऐसे ही एसीटोन के अंदर भी जो पहले इंटरेक्शंस एग्जिस्ट कर रही होती है वो ज़्यादा होती है, लेकिन जैसे ही मैंने इसमें एसीटोन डाला, C H three C O C H three डाला, तो ये जो एग्जिस्टिंग फोर्सेस होते हैं ना, ये फोर्सेस कुछ ब्रेक हो जाते हैं, ये फोर्सेस ब्रेक हो जाते हैं। अगर हाइड्रोजन बॉन्ड ब्रेक हो गए, यानी कि जो फोर्सेस थे अगर वो फोर्सेस ब्रेक हो गए, है ना, अगर वो फोर्सेस ब्रेक हो गए तो नए बनने वाले फोर्सेस स्ट्रांग नहीं है, वो कैसे है? वो वीक है। और अगर नए बनने वाले फोर्सेस वीक है तो उसके केस में सॉल्यूशन का वेपर प्रेशर बढ़ जाएगा ना, सॉल्यूशन का वेपर प्रेशर बढ़ जाएगा। और अगर वेपर प्रेशर बढ़ जाएगा तो वो रॉल्स लॉ से कैसी डेविएशन शो करेगा? वो रॉल्स लॉ से पॉजिटिव डेविएशन शो करेगा। कैसी डेविएशन शो करेगा बच्चे? पॉजिटिव डेविएशन शो करेगा। इसलिए आंसर क्या आ जाएगा? ऑप्शन नंबर ए। क्या आ जाएगा? Option number A. वही क्लोरोफॉर्म अगर एसीटोन की बात करूं ना मैं, अगर मैं बात करूं क्लोरोफॉर्म और एसीटोन की, तो क्लोरोफॉर्म और एसीटोन में तो नए तरीके के हाइड्रोजन बॉन्ड्स बनने लगते हैं। क्लोरोफॉर्म और एसीटोन में तो नए तरीके के हाइड्रोजन बॉन्ड्स बनने लगते हैं। मैं आपको दोबारा से बना के दिखाती हूँ किस तरीके के हाइड्रोजन बॉन्ड्स बनने लगते हैं। तो क्लोरोफॉर्म और एसीटोन में, C H C L three और एसीटोन में नए तरीके के हाइड्रोजन बॉन्ड्स बनने लगते हैं, है ना। हाइड्रोजन ऑक्सीजन के बीच में बॉन्ड बने, तो अगर नए हाइड्रोजन बॉन्ड्स बने तो बनने वाले फोर्सेस स्ट्रॉन्ग है। अगर बनने वाले फोर्सेस स्ट्रॉन्ग है तो वेपर प्रेशर कम हो जाएगा, और अगर वेपर प्रेशर कम हो जाएगा तो कैसा डेविएशन होगा? नेगेटिव डेविएशन होगा। सिमिलर नाइट्रिक एसिड और वाटर में भी नए हाइड्रोजन बॉन्ड्स बनते हैं, फिनोल और एनिलीन में भी नए हाइड्रोजन बॉन्ड्स बनते हैं। इसलिए ऑप्शन नंबर बी भी गलत है, सी भी गलत है और डी भी गलत है। हमारा करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए। क्या है बच्चे? ऑप्शन नंबर ए है। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं।
अगला क्वेश्चन है मेरे पास ये, the colligative properties depend upon. Colligative properties किस पे डिपेंड करती है? सॉल्यूट पार्टिकल्स के नेचर पे डिपेंड करती है क्या? बिल्कुल भी नहीं करती। कॉलिगेटिव प्रॉपर्टीज की डेफिनेशन क्या है? ऐसी प्रॉपर्टीज जो सिर्फ इस बात पे डिपेंड करे कि सॉल्यूट के, सॉल्यूट का अमाउंट कितना है, सॉल्यूट के पार्टिकल्स कितने हैं, ना कि इस बात पे डिपेंड करे कि सॉल्यूट का नेचर कैसा है। तो ये वाला ऑप्शन तो गलत है कि वो नेचर पे डिपेंड करती है। नंबर ऑफ सॉल्यूट पार्टिकल्स पे डिपेंड करती है, यस बिल्कुल सही, वो नंबर ऑफ सॉल्यूट पार्टिकल्स पे डिपेंड करती है। क्या उनकी फिजिकल प्रॉपर्टीज पे डिपेंड करती है? नो, बिल्कुल भी नहीं। नेचर पर, सॉल्वेंट पार्टिकल्स पे डिपेंड करती है? बिल्कुल भी नहीं। तो इसलिए आंसर क्या आ जाएगा? ऑप्शन नंबर बी, कि वो नंबर ऑफ सॉल्यूट पार्टिकल्स पे डिपेंड करती है। ठीक है, आंसर क्या आ जाएगा? Option number B. अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। अगला क्वेश्चन तो वही है जो हम लोगों ने अभी क्विज में देखा था, है ना। आप सभी लोगों को इसका आंसर आता होगा। चलो बताओ मुझे जल्दी से इसका आंसर क्या आएगा। हमें बताना है किसका बॉइलिंग पॉइंट हाईएस्ट होगा। तो यही क्वेश्चन तो था बच्चे जो हम लोगों ने क्विज में डिस्कस किया था। वापस चलते हैं क्विज के क्वेश्चन पे, है ना। 1 molar NaOH, 1 molar Na2SO4, 1 molar ammonium nitrate, 1 molar potassium nitrate. तो मैंने बोला था जिसका वैंट हॉफ फैक्टर ज़्यादा उसका एलिवेशन इन बॉइलिंग पॉइंट ज़्यादा और उसका बॉइलिंग पॉइंट ज़्यादा। देखो सेम ही क्वेश्चन है यहाँ पे, बिल्कुल सेम क्वेश्चन है। 1 molar NaOH, 1 molar Na2SO4, 1 molar ammonium nitrate and 1 molar potassium nitrate. इसके लिए आई की वैल्यू 2, इसके लिए आई की वैल्यू 2, इसके लिए आई की वैल्यू 2 और इसके लिए आई की वैल्यू 3। तो जिसका वैंट हॉफ फैक्टर ज़्यादा उसका डेल्टा टी बी ज़्यादा, यानी कि उसका एलिवेशन इन बॉइलिंग पॉइंट ज़्यादा, और जिसका एलिवेशन इन बॉइलिंग पॉइंट ज़्यादा उसका टी बी यानी कि उसका बॉइलिंग पॉइंट ज़्यादा। तो सबसे हाईएस्ट बॉइलिंग पॉइंट किसका होगा? Na2SO4 का। तो आंसर क्या हो गया? ऑप्शन नंबर बी। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। अगला क्वेश्चन है the unit of ebullioscopic constant is, यानी कि केबी की यूनिट पूछी है हमसे। तो बता देते हैं क्या दिक्कत है। देखो डेल्टा टीबी क्या होता है? केबी इंटू मोलालिटी। क्या होता है? केबी इंटू मोलालिटी। केबी क्या होता है? डेल्टा टीबी बाय मोलालिटी। क्या होता है? Delta TB by molality. Delta TB की यूनिट क्या होती है? डेल्टा टीबी की यूनिट क्या होती है? क्या है? टेम्परेचर ही तो है, तो क्या हो जाएगी? कैल्विन। मोलालिटी की यूनिट क्या होती है? मोल पर केजी। क्या होती है? मोल पर केजी। तो यूनिट क्या हो जाएगी? कैल्विन केजी पर मोल। क्या हो जाएगी? कैल्विन केजी पर मोल या फिर कैल्विन बाय मोलालिटी। क्या हो जाएगी? कैल्विन बाय मोलालिटी या फिर कैल्विन मोलालिटी पर मोल। क्या हो जाएगी? Kelvin molality, sorry kelvin per molality और केल्विन किलोग्राम पर मोल। तो वही अगर मैं अपने ऑप्शंस में देखूं तो उस अकॉर्डिंग ऑप्शन नंबर ए जो होगा ये मेरा करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा। ठीक है, अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। अगला क्वेश्चन है, in comparison to 0.01 molar solution of glucose, मेरे पास दो सॉल्यूशन दिए हैं, एक उसने दिया है 0.01 मोलर ग्लूकोज और दूसरा उसने दिया है 0.01 मोलर मैग्नीशियम क्लोराइड MgCl2। हमें बताना है कि depression in freezing point glucose के कंपैरिजन में MgCl2 का कितना होगा। यानी कि अगर इसका delta TF, delta TF 1 है, इसका डेल्टा TF, डेल्टा TF 2 है, तो वो पूछ रहा है कि डेल्टा TF2 और डेल्टा TF1 में क्या रिलेशन होगा, क्या ये दोनों सेम होंगे, क्या डेल्टा TF2 ट्वाइस होगा डेल्टा TF1 के, क्या थ्राइस होगा या क्या फिर 6 टाइम्स होगा, है ना। तो बहुत ही सिंपल सवाल है। देखो डेल्टा TF क्या होता है, I into K F into molality. अब कॉन्सेंट्रेशन दोनों की सेम है ना, के एफ सेम है, तो फिर से डेल्टा टी एफ किस पे डिपेंड करेगा, वो डिपेंड करेगा आई पे, है ना, किस पे डिपेंड करेगा, आई पे। तो देखो ग्लूकोज तो एक नॉन इलेक्ट्रोलाइट है, ग्लूकोज तो एक नॉन इलेक्ट्रोलाइट है और इसके लिए वैंट हॉफ फैक्टर की वैल्यू होती है 1। लेकिन MgCl2 एक इलेक्ट्रोलाइट है और इसके लिए वैंट हॉफ फैक्टर की क्या देगा डिसोसिएट होके, Mg2 plus plus two C L minus, यानी कि इसके लिए वैंट हॉफ फैक्टर हो जाएगा क्या, 3 हो जाएगा। क्या हो जाएगा, 3 हो जाएगा, है ना, क्या हो जाएगा, 3। तो इसलिए इसका जो डेल्टा टी एफ होगा, डेल्टा टी एफ टू, क्योंकि वैंट हॉफ फैक्टर, तो देखो delta T F two by delta T F one क्या हो जाएगा, I two by I three. अब I two by I one, अब एम जी सी एल टू का आई कितना है 3, ग्लूकोज का आई कितना है 1, यानी कि डेल्टा टी एफ टू हो जाएगा 3 टाइम्स डेल्टा टी एफ वन, यानी कि एम जी सी एल टू का जो हमारे पास डिप्रेशन इन फ्रीजिंग पॉइंट होगा वो 3 टाइम्स होगा ग्लूकोज के। तो इसलिए आंसर क्या आ जाएगा, ऑप्शन नंबर सी। क्या आ जाएगा, ऑप्शन नंबर सी। तो बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन था, है ना। बस हमें क्या करना था, हमें सिर्फ और सिर्फ दोनों के आई को यानी कि वैंट हॉफ फैक्टर को कंपेयर करना था और उससे हमें बता देना था कि इनका डिप्रेशन इन फ्रीजिंग पॉइंट क्या होगा। ठीक है, अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। अगला क्वेश्चन है an unripe mango placed in, मतलब एक कच्चा आम हम लोगों ने लिया और उसको कॉन्सेंट्रेटेड सॉल्ट सॉल्यूशन में रख दिया to prepare pickles, it shrivels. Shrivel मतलब श्रिंक कर गया वो। ऐसा क्यों हुआ? तो देखो ऐसा क्यों हुआ, ऑस्मोसिस की वजह से हुआ।
मैंने एक मैंगो लिया और मैंने उसको एक सॉल्ट सॉल्यूशन में रख दिया, उसको मैंने एक नमक वाले पानी में एक सॉल्ट सॉल्यूशन में रख दिया तो वो श्रिंक कर गया, है ना। तो बेसिकली देखो ऑस्मोसिस की अगर मैं बात करूं तो ऑस्मोसिस के केस में क्या होता है, सॉल्वेंट फ्लो करता है, है ना, क्योंकि नमक पानी लिया तो नमक वाले पानी में नमक सॉल्यूट हो गया और सॉल्वेंट पानी हो गया। सिमिलरली पानी तो आम में भी हो गई एंड राइप मैंगो में भी हो गई। तो ऑस्मोसिस में होता क्या है, वाटर मूव करता है from a solution of from from a from a high water concentration, मतलब जहाँ पे वो पानी मूव करता है from a high water amount to low water, मतलब कि जहाँ पे पानी ज़्यादा है और जहाँ पे पानी कम है, from a high solvent content to from to a low solvent content, मतलब जहाँ पे पानी ज़्यादा है और जहाँ पे पानी कम है तो वो ज़्यादा पानी वाली जगह से कम पानी वाली जगह पे मूव करेगा, है ना। अब सॉल्ट सॉल्यूशन में जो वाटर की क्वांटिटी है वो कम है, लेकिन मैंगो के अंदर जो वाटर की क्वांटिटी है वो ज़्यादा है, तो अंदर ज़्यादा है बाहर कम है, तो पानी बाहर मूव करेगा। और अगर पानी मैंगो के अंदर से बाहर मूव करेगा तो बेसिकली वो क्या हो जाएगा, वो श्राइवल हो जाएगा, वो श्रिंक हो जाएगा। यानी कि एक अनराइप मैंगो को अगर हम लोग हम लोग रखते हैं कहाँ पे, कॉन्सेंट्रेटेड सॉल्ट सॉल्यूशन में, तो वो श्राइवल हो जाता है। क्यों श्राइवल हो जाता है? क्योंकि वो वाटर लूज कर देता है due to osmosis, it loses water due to osmosis. Osmosis के बाद वो लूज कर देता है। तुम्हारा आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। अगला क्वेश्चन है, at a given temperature osmotic pressure of a concentrated solution of a substance is higher than that of dilute solution, is lower than that of dilute solution, is same as that of dilute solution, या फिर हम कंपेयर ही नहीं कर सकते। वो पूछ रहा है कि ऑस्मोटिक प्रेशर एक कॉन्सेंट्रेटेड सॉल्यूशन का एक डाइल्यूट सॉल्यूशन से ज्यादा होगा, कम होगा, क्या होगा? तो देखो पाई क्या होता है, सी आर टी, है ना, यानी कि अगर आर कांस्टेंट कर दूं, टी कांस्टेंट कर दूं, तो पाई किसके प्रोपोर्शनल होगा, कॉन्सेंट्रेशन के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगा, है ना। अगर कॉन्सेंट्रेशन ज्यादा तो पाई ज्यादा, अगर कॉन्सेंट्रेशन कम तो पाई कम, अगर कॉन्सेंट्रेशन ज्यादा तो पाई ज्यादा, और अगर कॉन्सेंट्रेशन कम तो पाई कम। तो बेसिकली वो बोल रहा है कि एक कॉन्सेंट्रेटेड सॉल्यूशन का, अगर एक कॉन्सेंट्रेटेड सॉल्यूशन है उसका डाइल्यूटेड सॉल्यूशन से, डाइल्यूटेड सॉल्यूशन मतलब कि कॉन्सेंट्रेशन कम, एक ज़्यादा कॉन्सेंट्रेशन वाले का ऑस्मोटिक प्रेशर कम कॉन्सेंट्रेशन यानी कि डाइल्यूटेड सॉल्यूशन वाले से ऑस्मोटिक प्रेशर उसका ज़्यादा होगा ना। ऑब्वियस ही बात है, कॉन्सेंट्रेशन ज़्यादा तो ऑस्मोटिक प्रेशर ज़्यादा, कॉन्सेंट्रेशन कम तो ऑस्मोटिक प्रेशर कम। तो कॉन्सेंट्रेटेड सॉल्यूशन का ऑस्मोटिक प्रेशर डाइल्यूट वाले से ज़्यादा होगा।
तो इसलिए आंसर क्या आ जाएगा? Is higher than that of dilute solution. The osmotic pressure of concentrated solution is higher than that of dilute solution. Answer क्या आ जाएगा? ऑप्शन नंबर ए। क्या आ जाएगा? ऑप्शन नंबर ए। ठीक है, तो ये भी हमारे पास क्वेश्चन था NCERT EXEMPLAR का, क्वेश्चन नंबर 13। काफी सारे क्वेश्चन, आई थिंक 26 क्वेश्चन है, तो हाफ हम लोगों ने आज डिस्कस कर लिए। अब हम लोग चलते हैं अपनी क्विज पे। फिर से आपके पास दो क्वेश्चन आएँगे क्विज पे, जल्दी जल्दी आंसर कर देना, 30 सेकंड मिलेंगे उनको सॉल्व करने के लिए। पहला क्वेश्चन है आपके पास ये। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। चलो डिस्कस करते हैं अब हम लोग। क्वेश्चन था कि isotonic solutions have same density, same normality, same molar concentration या फिर नन ऑफ दीज। तो देखो आइसोटोनिक सॉल्यूशंस कौन से होते हैं? आइसोटोनिक सॉल्यूशन होते हैं जिनका ऑस्मोटिक प्रेशर सेम होता है, which have same osmotic pressure, है ना। अब पाई क्या होता है? सी आर टी। क्या होता है? C R T. तो अगर पाई सेम है तो मतलब कॉन्सेंट्रेशन सेम होगी, है ना, मतलब कि कॉन्सेंट्रेशन सेम होगी। और कॉन्सेंट्रेशन हम कौन सी सेम, जब कॉन्सेंट्रेशन हम कौन सी लेते हैं यहाँ पे, मोलर कॉन्सेंट्रेशन लेते हैं, यानी कि मोलारिटी हम लोग लेते हैं। तो आइसोटोनिक सॉल्यूशंस का ऑस्मोटिक प्रेशर सेम, जिसकी वजह से उसकी मोलर कॉन्सेंट्रेशन सेम होती है। तो आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी। तो बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन था। अगला क्वेश्चन वही है जो हम अभी कर चुके हैं। The unit of ebullioscopic constant is, ebullioscopic constant की यूनिट क्या होती है? उसकी यूनिट होती है कैल्विन किलोग्राम पर मोल। अभी मैंने बताया था केबी की यूनिट क्या होती है? डेल्टा टीबी बाय मोलालिटी। तो क्या हो जाएगी? कैल्विन किलोग्राम पर मोल और कैल्विन पर मोलालिटी, यानी कि आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ए। क्या हो जाएगा बच्चों? ऑप्शन नंबर ए। तो ये क्वेश्चन तो अभी सॉल्व किया था, दोनों ही क्वेश्चन बहुत सिंपल सिंपल क्वेश्चन थे, ठीक है। तो आज हम लोगों ने कुछ कुछ NCERT EXEMPLAR के क्वेश्चन डिस्कस किए। सेम आपका एक और सेकंड पार्ट आएगा NCERT EXEMPLAR के क्वेश्चंस पे, जो आएगा आपके परसों शायद शाम को पाँच बजे आपकी सेम टाइम पे क्लास होगी। तो मिलते हैं अगली क्लास में और सेम टाइम हम लोग अपने क्वेश्चंस, बाकी के बचे हुए क्वेश्चन डिस्कस करेंगे। Thank you very much.